हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी नेक के ऊपर अंडरग्राउंड लेस अटैच करने का तरीका। तो फ्रेंड्स, मैंने जो नेक लिया है, नेक को हमने फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है और इसके बीच सेंटर में हमने एक क्रीज बना ली है। और क्रीज बनाने के बाद फ्रेंड्स, इस नेक के बिल्कुल पास पास हमने जी देखिए इस तरह से हमने सिलाई लगा रखी है। तो इसके ऊपर फ्रेंड्स हम पाइपिंग अटैच करेंगे। तो Round Neck के ऊपर पाइपिंग अटैच करने के लिए फ्रेंड्स हम जे रे पाइपिंग लाएंगे, क्योंकि रे पाइपिंग ही राउंड में लगेगी और फिनिशिंग के साथ लगेगी। तो इस पाइपिंग को अटैच करने के लिए फ्रेंड्स हम जे सिंगल फुट यूज़ करेंगे। तो डबल फुट को हटाते हुए हम इसके ऊपर ये सिंगल फुट अटैच करेंगे। और जो हमने सिलाई लगाई है उस सिलाई के ऊपर इस तरह से पाइपिंग को रखते हुए जी देखिए ऐसे रखते हुए इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। और ये सिलाई हमारी जो हमने सिलाई लगाई है पहले उसके बिल्कुल साथ साथ ही रहनी चाहिए। तो इस तरह से फ्रेंड्स हम धीरे धीरे घुमाते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। और राउंड हमारी पाइपिंग है, जो रे पाइपिंग है वो ही राउंड में फिनिशिंग के साथ लगती है। आप भी जब Round Neck बनाएं तो उसके ऊपर रे पाइपिंग यूज़ कीजिएगा, तभी हमारा जो नेक है फिनिशिंग के साथ बन पाएगा। और इस तरह से बहुत ही ध्यान के साथ हम सिलाई लगाएंगे और लेस को सॉरी पाइपिंग को अटैच करेंगे। और जहाँ से हम पाइपिंग की कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स जी हमारे नेक के ऊपर पाइपिंग अटैच हो चुकी है। अब हम अपनी कुर्ती लेंगे, कुर्ती के ऊपर हम इस नेक को अटैच करेंगे। तो सिंगल फुट खोलते हुए इसके ऊपर हम डबल फुट अटैच कर लेंगे। और ये हमारी कुर्ती है, जैसे हम कुर्ती के ऊपर सिंपल कोई भी नेक अटैच करते हैं उसी तरह से इस नेक को अटैच कर लेंगे। सबसे पहले ऊपर सिलाई लगाएंगे और उसके बाद हम सेंटर में सिलाई लगाएंगे। तो जी देखिए इस तरह से हम सिलाई लगा लेंगे और उसके बाद हम नेक के पास पास राउंड में सिलाई लगाएंगे।
देखिए इस तरह से ये सिलाई हमारी जो हमने पाइपिंग वाली सिलाई है हमारी उसके साथ साथ आनी चाहिए। और इसी तरह से हम सिलाई लगाकर इस नेक को अटैच कर लेंगे। जी देखिए इस तरह से जो हमारा नेक अटैच हो जाएगा और जो हमारी पाइपिंग है वो भी अंडरग्राउंड अटैच होगी। और इस तरह से फ्रेंड्स सिलाई लगाने के बाद हम हाफ पैर का मार्जिन छोड़ते हुए बाकी के फैब्रिक को कट कर लेंगे। जैसे हम सिंपल नेक बनाते हैं उसके बाद हम नेक को कटिंग करते हैं, उसी तरह से हमने इस नेक को भी बीच में से कट कर लेना है, हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए उसके बाद इसमें कट लगा लेंगे। तो इस तरह से जो हमारी पाइपिंग आ जाएगी। और तो फ्रेंड्स जहाँ से मेरी वीडियो का थोड़ा सा पार्ट मेरे से मिस हो गया तो मैं इसकी फाइनल लुक आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड इस तरह से जो हमारी पाइपिंग बहुत ही फिनिशिंग के साथ अटैच हो चुकी है और इसके नीचे हमने तरपाई भी कर ली है। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you, thanks for watching.